प्रक्रण त्रोंण द्वीदल लेखक परिचय बाड़ दोस्तों द्वीदलना लेखक छे डॉक्टर आई के विजलिवाळा तेमनू मूल वतन छे भावनगर जिल्लानू अमर गड़ तेमनू जन्म चाउद मी जुलाई ओग्णि सो साहिठ मा थायो हतो हाल तेओ भावनगर्मान निवास करे छे बाड़ोस्तों मजानी वाद तो ए छे कि डॉक्टर विजलिवाळा साहिब व्यवसाए डॉक्टर छे अने साथ हु साथ एक सारा लेखक छे तेमने वार्ताना अनेक पुस्तको लख्या छे जमा साइलेंस प्लीज मोती चारो प्रेमनो पगरव अने उंदर भाईने आखो आवी ते पुस्तको खुबज लोक प्रिया बने आछे आ पाठनी बन्ने वार्ताओ तेमना पुस्तक प्रेमनो पगरव माथी लेवामा आवी छे एक मूर्ती एक मानस एक वखत पोताना गाम्मा बनी रहेला नवा मंदिर नू निर्मान कारे जोवा गयो हतो एक कोई जानकार नहतो बस एहमज जोवा माटे गयो हतो त्या जहिने एने जोयू तो एक शिल्पी खूबज एका ग्रता थी आरस पहान ना पत्थर माँ थी भगवाननी मूर्ती गड़ी रहे हतो पिला मानस ने एना काम मार रस पड़ी गयो ए शिल्पी नी बाजुमा बैसी गयो अचानक एनु ध्यान बाजुमा पड़ेली एवीज अन्य एक मूर्ती पर पड़ियो एने नवाई लागी एने शिल्पी ने पूछू मंदिर मा एक सर्खी आ बै मूर्तीयों नी जरूर छे ना शिल्पी ए जवाब आपयो आवी एक ज मूर्ती नी जरूर छे परन्तु आ बीजी मूर्ती मा थोड़ू नुकसान थवा थी छिल्ली घडिये पड़ती मुक्वी पड़ी छे पिला मानसे उभा थैने पड़ती मुकाहेली मूर्ती ने चारे तरफ थी तपासी जोई एने तो कोई जग्याय काई पन नुकसान न देखायो एने आश्चर्य साथे शिल्पी ने फरिती पूछू आ मुर्ती मा मने तो कोई जग्याय नुकसान देखाय छे एना नाक पासे एक नानो घसर को थैगायो शिल्पी ये कहो पिला मानसे फरिवार द्यानती जोयो त्यारे एने एने ए नानो घसर को देखायो एणे शिल्पी ने पूछु तमे आ मुर्तीनी स्थापना कई जग्याय करवाना छो। पेला 20 फूट उँचा स्तंब उपर शिल्पी ये जवाब आपयो। पेला मानसना आश्चर्यानो पार न रहो। एना थी कहवाई गयो। भला आदमी जो आ नानकडी मुर्तीनी स्थापना एटले बधे उँचेज गरवानी होय तो आवी खोटी महनच शुकाम। त्यां वळी कोण जोवानू छे के एना नाक पर नानो घसर को छे। शिल्पी ये पोतानू काम अटकावी ने ए मानस सामे जोयो। पची हसी ने बोल्यो, भाई, बिजु कोई आवाद जाने कि नहीं, एनी मने खबर न थी, परन्तु हुँ अने मारो भगवान तो आ जानिये छी ये ने, एटलू कही एटली ज एकाग्रता थी, एने पोतानू काम फरिथी शरू करी दिधो। निशब्द बनी पिलो मानस ए शिल्पी ने जोई रहो। हाथ मैला आने खराब हता। इटले इस स्पीकर फोन पर वाद करतो हतो। अन्य कोई ग्राह के समय स्टोर मां हाजर नौ होवा थी, दुकान दार एनी वाद ध्यान थी सामड़ी रहो हतो। सामा छेडे कोई स्त्री वाद करी रही आती। यूवके कहिऊ। मैडम, तमे मने तमारे त्यां लौन कापवानों काम आपिशको खरा। सामे छेडे थी स्त्री नों अभाज आवयो। नहीं भाई, लौन कापवा माटे मैं मानस राखिली धेल छे। यूवक बोल्यो, मैडम, अत्यारे तमारे त्यां राखिल मानस ने जे पगार आपता हौव, एना करता अडधा पगार ती हूँ लौन कापी आपिश। सामे छेडे थी स्त्री ये कहुँ, ना भाई, हाल लौन कापवानों काम जे मानस करे छे, तैना थी मने कोई ज यूवक के कहुँ, मैडम, लौन कापवानी साथे हूँ घरनी आजुबाजुनों रस्तोपन साफ करी आपिश, अने ए माटे कोई वधारानी रकम वगर। पेलिस्त्री ये जवाब आपयो, ना भाई, आभार, मने हमना बिजी कोई व्यक्तिनी जरूर न थी, मैं रोकेला मा अनस्ति, मने पूरो संतोष छे। आटली वाच्चीत पूरी करीने खुशकुशाल चहरे, ए यूवके फोन नूस्पीकर बंद कर्यो। दुकांदार नो फरी एकवार आभार मानी ने ए जवानी तयारी करतो हतो, ए जवक्ते दुकांदारे एने पासे बोलाव्यो। एनी ब जदी वाच्चीत साम्भली ने ए पन खुश तही गयो हतो। पेलिस्त्रीये काम आपवानी ना पाड़ी छता, यूवक ना चहरा पर निराशानी कोई रेखा नो हती, कि ए जराय उदास पन नो हतो थायो। टूक मा एनी एक खुमारी एने स्परशी गाई। यूवक पासे यूवक पेलिस्त्रीये काम आपवानी ना पाड़ी तो पन तू खुश रही शक्यो। ए वातज मने खुब स्परशी गई छे। एने भले ना पाड़ी, परन्तु हूँ तने काम आपवा तैयार छो। बोल, मारे त्या काम करिश। पेला यूवक ए हस्ता हस्ता ना पाड़ दुकांदार ने अत्यंत नवाई लागी। एने कहू, पन दिकरा, हमना तू तू पेलिस्त्री ने काम माटे रिच सरनी आजीजी करी रहो हतो। काम नहतू जोईतू, तो पछी एवुशा माटे करतो हतो। यूवक हस्ता हस्ता बोल्यो, नहीं सर, हुझ ए मेडम ने त्या क करो छो। आतो मारू काम केवू छे, ये तपास्वा माटेज मैं एमने फोन करेलो। जेती करीने मारा काम अंगे मने ख्यालावे। दुकांदार ने एक निर्दोष स्मित आपी ने एने विदाही ली धी। दुकांदार एने जतो जोई रहो, अने क्यां इसुधी ए यूव जक्नी स्वा मुल्यांकन नी रीतने बिर्दाहोतो रहो। एक मूर्ती, एक मानस एक वकट पोताना गाम्मा बनी रहेला नवा मंदिरनू निर्मान कारे जोवा गयो हतो। एक कोई जानकार नहतो, बस एमज जोवा माते गयो हतो। त्या जईने एने जोईू, तो एक खूबज एका ग्रता थी आरस पहाण ना पत्थर मां थी भगवान ने मूर्ती घड़ी रहो हतो पिला मानस ने एना काम मां रस बड़ी गयो ए शिल्पी नी बाजुमा बैसी गयो अचानक एनो ध्यान बाजुमा पड़ेली एवीज अन्य एक मूर्ती पर पड़ियो मंदिर मां एक सर्खी बे मूर्तियों नी जरूर छे? ना आवी एककज मूर्ती नी जरूर छे परन्तु आ बीजी मूर्ती मा थोडूक नुक्सान थवा थी छेली गड़िये पड़ती मुक्वी पड़ी छे पिला मानसे उभाथईने पड़ती मुकाहेली मूर्ती ने चारे तरफ थी तपासी जोई एने तो कोई जग्याए काई पन नुक्सान न देखायो एने आश्चर्य साथे शिल्पी ने फरिती पूछू आ मूर्ती मा मने तो कोई नुक्सान देखातू न थी तमने आमा कई जग्याए नुक्सान देखाये छे एना नाक पासे गसर को थई गयो तमे आ मूर्ती नी स्थापना कई जग्याए करवाना छो पेला 20 फूट उँच्या स्थम्ब उपर भला आदमी जो आ नानक्डी मूर्ती नी स्थापना एटले बधे उँचेज करवानी होई तो आवी खोटी महिनत शा माटे त्या वड़ी कौन जोवानू छे के एना नाक पर नानो घसर को छे भाई बीजू कोई आवाद जाने के नहीं एनी मने खबर न थी परन्तु हूँ अने मारो भगवान तो आ जानिये छी एने एटलू कही एटली ज एकाग्रता थी एने पोतानू काम फरिथी शरू करी दिधो निशब्द बनी पिलो मानस ए शिल्पी ने जोई रहो बै स्वा मुल्यांकन एक युवक परदेश ना एक स्टोर मा दाखल थायो दुकानदार साथे नम्रता थी वाद करी ने तेने पबलिक फोन वापरवानी मंजूरी मागी दुकानदारे हाँ पाड़ी युवक ना हाथ मैला आने खराब हता इटले इस स्पीकर फोन पर वाद करतो हतो अन्य कोई ग्राह के समय स्टोर मा हाजर नो होवा थी दुकानदार एनी वाद ध्यान थी साम्ब्ली रहो हतो सामा छेडे कोई स्टरी वाद करी रही आती मेडम तमे मने तमारे त्या लौन कापवा नू काम आपी शको खरा? नहीं भाई लौन कापवा माते में मानस राखेलो छे मेडम अत्यारे तमारे त्या राखेल मानस ने जे पगार आपता होए तेना करता अरधा पगार थी हुँ लौन कापी दैश ना भाई, हाल लौन कापपानु काम जे मानस करे छे, तेना थी मने कोई ज फर्याद नथी मेडम, लौन कापपानी साथे हुँ घरनी आजु बाजुनों रस्तोपन साफ करी आपिश, अने ए पन कोई वधारानी रकम वगर ना भाई, आभार, मने हमना बिजी कोई व्यक्ति नी जरूर न थी, मैं रोकेला मानस्ती मने पूरो संतोष छे आटली वाजचीत पूरी करीने खुश्कुशाल चहरे, ए युवके फोननों स्पीकर बंद कर्यो दुकांदार नों फरी एकवार आभार मानी ने ए जवानी तयारी करतो हतो, ए जवक्ते दुकांदारे एने पासे बोलाव्यो एनी वधी वाजचीत साम्भली ने ए पन खुश्च तई गयो हतो पेलिस्त्रीये काम आभानी ना पाड़ी छता युवकना चहरा पर निराशानी कोई रेखा नुहती के ए जराय उदास पन नहतो थायो दुकमा एनी एक खुमारी एने स्पर्शी गई युवक, पेली स्त्रीये काम आपपानी ना पाड़ी तो पन तु खुश रही शक्क्यो ए वात मने खूप स्पर्शी गई छे। एने भले ना पाड़ी, परन्तु हुँ तने काम आपपा तैयार चु। बोल, मारे त्या काम करेश? ना पण दिकरा, हमना तो तु पेली स्त्रीये काम माटे रिच्सर नी आजी जी करी रहो हतो। काम नौतू जोईतू, तो पछी एवू शा माटे कहतो हतो। नहीं, साहिब, हुँ एज मेडम ने त्या काम करूछू। आतो मारू काम केवू छे एट तपास्वा माटेज में एमने फोन करेलो। जेती करीने मारा काम अंगे मने ख्याल आवे। जेती मारा काम काम क्रेंगे जेती कर्णाक सर्ण कंपास्वा हते कंपास्वारा काम सर्ण